नमस्कार। जब पंडित नेहरू प्रधानमंत्री हुआ करते थे तो एक सवाल पूछा जाता था, आफ्टर नेहरू हू, पंडित नेहरू के बाद कौन होगा? दरअसल उनका रुतबा, उनका कद ही इतना बड़ा था कि उनके बराबर का कोई दिखता नहीं था। लिहाजा बहुत से लोग भोलेपन में सवाल पूछते थे कि आफ्टर नेहरू हू, जैसे आफ्टर नेहरू या नेहरू जी के बाद और कोई नहीं होगा और भारत की हाल, भारत की जो दशा है वो ख़राब हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। शास्त्री जी आए, जय जवान जय किसान का नारा दिया। अगर वो जिंदा रहते तो भारत की शक्ल कुछ और होती। शास्त्री जी के बाद फिर इंदिरा गांधी आई, उसके बाद एक के बाद एक जगह कभी खाली नहीं रहती। ये सवाल करना कि आफ्टर नेहरू हू बेमानी निकला। इसी बात को 80 और 90 के दशक में कहा गया TINA factor, T I N A, there is no alternative, और कोई विकल्प नहीं है। आजकल फिर टीना फैक्टर को उछाला जा रहा है कि there is no alternative to Narendra Modi, कि नरेंद्र मोदी का कोई विकल्प नहीं दिख रहा, कि अगर मोदी को वोट ना दें कोई और हमें दिख नहीं रहा उस तरह का नेता ना। टीना जो होता है वो डेमोक्रेसी का एंटीथीसिस है, वो लोकतंत्र की परिभाषा के ही खिलाफ है। अगर लोकतंत्र में ऑल्टरनेटिव्स या विकल्प नहीं निकलेंगे तो क्या डिक्टेटरशिप में निकलेंगे? तो टीना फैक्टर को लेकर हमारा स्टॉक मार्केट जो है वो बड़ा मुतमईन, संतुष्ट दिख रहा है। हालांकि ये हकीकत है कि हमारा जीडीपी डाउन हो गया, 5.7% है, जो नया तरीका, नई पद्धति है उसके हिसाब से। पुरानी पद्धति जिसके हिसाब से डॉक्टर मनमोहन सिंह के जीडीपी को आंका गया था उसके हिसाब से तो और भी कम है, 3.7 है जीडीपी हमारा। हमारे जो नौजवान हैं बहुत बड़ी तादाद में बेरोज़गार हुए हैं, नोटबंदी की वजह से लाखों नौकरियां गई हैं और अभी हमारे छोटे और मंझले उद्योग लड़खड़ा कर खड़े ही हो रहे थे कि एक बहुत ही अधपका सा, अधपके से तरीके से जीएसटी उन पर लाद दिया गया, उन पर थोप दिया गया। तो इस वक्त अर्थव्यवस्था की हालत तो ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी स्टॉक का मार्केट अगर देखा जाए, रोज़ हम पढ़ते हैं कि कुछ पॉइंट ऊपर चला गया, फिर ऊपर चला गया, ये टीना फैक्टर की वजह से वो कहते हैं। लेकिन टीना, जैसा हमने देखा है कि डेमोक्रेसी में एंटीथीसिस होता है। मुझे अच्छी तरह याद है सन अट्ठानवे के इलेक्शन से, सन अट्ठानवे के चुनाव में मैंने एक क्लिप चलाई थी अटल बिहारी वाजपेयी की। उनका कहना था कि लोग मुझसे पूछते हैं ये कैसी सरकार है, बारह बारह पार्टी की सरकार है, तेरह तेरह पार्टी की सरकार है। वो इशारा कर रहे थे देवेगौड़ा और आई के गुजराल की सरकार की तरफ। तो फिर हमारा एक काउंटर पॉइंट ये था कि अगर ये बारह और तेरह पार्टियों की सरकार है तो हो सकता है सन अठानवे के चुनाव में अटल बिहारी वाजपेयी बाईस पार्टियों की सरकार भी बना लें। अब क्या किसी ने सोचा था कि ये भी विकल्प हो सकता है कि बारह पार्टी की सरकार बने?
ये भी अल्टरनेटिव हो सकता है, बने ही ना, एक विकल्प निकला ना, अल्टरनेटिव निकला ना। उसके बाद किसी ने सोचा था, खुद अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने नहीं सोचा होगा कि 22 पार्टी की सरकार, और उन्होंने खुद 24 या 25 पार्टी की सरकार बनाई। क्या किसी ने सोचा था कि ये भी एक अल्टरनेटिव हो सकता है? अल्टरनेटिव्स डेमोक्रेसी में ही निकलते हैं, डिक्टेटरशिप में नहीं निकलते हैं। ये हमें मानकर चलना होगा। आज के दिन एक बार फिर वही कहा जा रहा है कि टीना फैक्टर है, अगर मोदी को वोट ना दे तो किसको वोट दें? किसी को भी दें, ऑल्टरनेटिव्स निकल आते हैं, बन जाते हैं। हमारा हाल ठीक नहीं है। ऊपर से ये है कि हर चीज़ का सेहरा अपने सिर बांधना। अगर जब नोटबंदी करी थी तो प्रधान सेवक खुद सामने आए थे अनाउंस करने के लिए, उसका जब उल्टा असर पड़ा तो बिल्कुल नहीं आए, खामोश रहे। जीडीपी कम हुआ, वित्त मंत्री को आगे कर दिया बोलने के लिए। जीएसटी वित्त मंत्री के हाथों लागू करवाया। अब जब जीएसटी उल्टा पड़ा है तो प्रधान सेवक खुद खामोश रहे हैं। जीएसटी काउंसिल की बैठक के बाद सेहरा लेने का सिलसिला जारी रहेगा। लेकिन आप ये मानकर चलिए कि ऑल्टरनेटिव, विकल्प लोकशाही ही में निकलते हैं, तानाशाही में नहीं निकलते। आज सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार को निर्देश दिया है कि वो तीन महीने के भीतर भीतर अपनी रिपोर्ट दाखिल करे कि जिन लोगों को सज़ाए मौत दी गई है, फांसी के अलावा क्या कोई और भी रास्ता हो सकता है उनको सज़ाए मौत देने का। दरअसल ऋषि मल्होत्रा नाम के एक वकील हैं, उन्होंने एक अपील दायर करी है। उसमें उनका ये कहना है कि ये जो फांसी देकर सज़ाए मौत देने की बात होती है, ये बहुत ही वहशियाना ज़ालिमाना तरीका है, पुराना तरीका है। तो कोई ऐसे तरीके हों कि जिनको सज़ाए मौत दी गई है उनकी मौत कम दर्दनाक हो और शांति से हो। तो यही इंस्ट्रक्शंस सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को दी हैं कि तीन महीने के भीतर भीतर हमें बताया जाए कि क्या सरकार सोच सकती है कि सज़ाए मौत के लिए फांसी के अलावा और क्या रास्ते हो सकते हैं। बाकी दुनिया के कुछ और देशों में मतलब इंजेक्शन से मारने की भी परंपरा रही है, इलेक्ट्रिकल चेयर की भी परंपरा रही है, करंट लगाकर मारने की। बहरहाल बहुत सारे मुल्कों ने सज़ाए मौत को एबॉलिश भी कर दिया है, ख़त्म भी कर दिया है। भारत कुछ गिने चुने देशों में है जहाँ अभी भी सज़ाए मौत दी जाती है। मैं आपको कुछ फिगर्स बताता हूँ। सन 2016 में 23 देशों में 1032 लोगों को सज़ाए मौत दी गई। उसे एक साल पहले सन 2015 में 25 देशों में 1634 लोगों को सज़ाए मौत दी गई। सबसे ज़्यादा सज़ाए मौत जो दी गई वो इस ऑर्डर में, इस तरतीब में दी गई, चीन में, ईरान में, सऊदी अरेबिया में, इराक में और पाकिस्तान में। चीन में सबसे ज़्यादा सज़ाए मौत दी गई हैं, लेकिन वहाँ से सूचना जानकारी छन छन कर बाहर भी नहीं आती, इसलिए हमें मालूम नहीं चलता कि सही फिगर क्या है, सही डेटा क्या है।
141 देशों ने सज़ाए मौत को रोक दिया है, अबॉलिश कर दिया है। सन 2016 में दो मुल्क, बेनिन और नाउरू, उन्होंने भी डेथ पेनल्टी को, सज़ाए मौत को रोक दिया, बंद कर दिया। सन 2016 में सन 2015 के मुकाबले भारत में इक्यासी फ़ीसद ज़्यादा सज़ाए मौत की सज़ा हुई। और डेथ सेंटेंस पर जो ग्लोबल रिपोर्ट रिपोर्ट है सज़ाए मौत पर, आ, भारत ने सन 2016 में 136 लोगों को सज़ाए मौत की सज़ा सुनाई गई और 2015 में 75 लोगों को सज़ाए मौत की सज़ा सुनाई गई। और जिस जुर्म के लिए सज़ाए मौत तय की गई उसमें ज़्यादातर कत्ल, हत्या के जुर्म रहे। अब जितने भी लोग सज़ाए मौत का इंतज़ार कर रहे हैं भारत में, उनमें से 373 लोगों को नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी की टीम ने उनको स्टडी किया, उनसे बात की, उनका विश्लेषण भी किया और उनकी सोशल प्रोफाइल बताती है कि ज़्यादातर जो गरीब गुरबा परिवारों से लोग होते हैं उनको सज़ाए मौत मिली हुई है, गरीब गुरबा परिवारों से, और जो सोशली डिसएडवांटेज्ड हैं, जिनको समाज में सही रहने की जगह नहीं है, जिनके समाज में सही उनको स्थान नहीं मिला, वो भी इन्हीं लोगों में शामिल होते हैं। बहरहाल अब देखना यह है कि भारत सरकार तीन महीने के भीतर भीतर किस तरह की रिपोर्ट लेकर आती है कि उसके पास कौन-कौन से तरीके हैं जिससे सज़ाए मौत को आसान बनाया जा सके ताकि मरने वाला शांति से मर सके, उसको तकलीफ़ ना हो, दर्द ना हो। बेहतर तो ये हो कि भारत भी सज़ाए मौत को ख़त्म ही कर दे, लेकिन अब देखना ये है कि सरकार का जवाब क्या होता है। मीरा चड्डा बोरवानकर हैं, आईपीएस अफसर हैं, महाराष्ट्र काडर की हैं। वो इकलौती ऐसी महिला हैं जिन्होंने अजमल कसाब को भी फांसी चढ़ते देखा और याकूब मेमन को भी फांसी चढ़ते देखा। उनका कहना है, I thought I would be relieved after Kasab's hanging, but actually it felt like a stone on my head for two to three days. I now feel people involved in hangings should be counselled. मैंने तो ये सोचा था कि एक दफ़े मैं कसाब की फांसी देख लूँगी तो मुझे आराम मिलेगा, क्योंकि बहुत अरसे से काम चल रहा था और काम के बोझ से भी लोग दब जाते हैं, तो मुझे रिलीफ मिलेगा, आराम मिलेगा। लेकिन ये एक बहुत भारी पत्थर की तरह मेरे सर पर सवार रहा जो मैंने देखा था। अब मुझे महसूस होता है कि जो लोग फांसी में शामिल होते हैं, चाहे वो अफसर हों, चाहे वो फांसी देने वाले हों, चाहे वो और लोग हों, जो फांसी में शामिल होते हैं उनकी काउंसलिंग की जानी चाहिए। उनको क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट या साइकोलॉजी काउंसलर उनको सलाह दें और उनके दिल से ये बोझ निकालें। देखते हैं भारत सरकार का जवाब क्या होता है। नमस्कार। आप देख रहे थे जन गण मन की बात। हम आपसे एक बार फिर इल्तिजा करेंगे, रिक्वेस्ट करेंगे कि आप यूट्यूब पर हमारे जो चैनल है उस पर सब्सक्राइब का बटन दबाइए, साथ में घंटी बनी हुई है, घंटी को दबाइए ताकि जब भी नया वीडियो अपलोड हो आपको खुद ब खुद सूचना उसकी मिल जाए।